में अन्हु में फिटनीश और हिल्थ से रिलेटीव इन्फरमेशन जानने के लिए सब्सक्राइब कीजिए इस चैनल को और दबाए ये बेला के आइकोन को ताकि कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो पाएं तो फ्रीन्स आज का हमारा तापिक है आर्म यानी बाईश आपका साइज कैसे गेन करें और इस वीडियो में हम आपको हर वो बड़ी टिप्स बताएंगे जिससे आप अपने आर्म का साइज जल्दी से गेन कर सके फ्रीन्स इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखे ताकि आ आपको हमारी दी हुई हर एक टिप्स अच्छे से समझ में आएगी तो चलिए शुरू करते हैं एक मीडियम वजन से एक सरसाइच करें दोस्तों मैंने देखा है कि बहुत से लड़के यहां पर गलती कर देते हैं वे लोग यह सोचते हैं कि अगर हमको अपने बाइसेप्स का साइच बढ़ाना है तो फिर हमको भारी से भारी वजन से कसरत करनी होगी लेकिन मैं आपको कहना चाहता हूँ कि यह बिल्कुल घलत तरीका है और आपको ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए क्योंकि अगर आप जरूरत से ज्यादा भारी वजन से एक सरसाइच करेंगे तो आप सही से अपने बाइसेप्स के मसल को टारगेट नहीं कर पाओगे इसलिए आपको यह अध्यान में रखना है कि आप जरूरत से ज्यादा भारी वजन से एक सरसाइच बिल्कुल भी ना कर क्योंकि जब आप सही से biceps के muscle को target ही नहीं कर पाओगे फिर आपके biceps का size कैसे बनेगा लेकिन मैं यहाँ पर यह भी नहीं बूर रहा हूँ कि आपको बहुत ही हलके वजन सी exercise करनी है आपको medium वजन सी exercise करनी है जिससे कि आप सही तरीके से अपना workout से complete कर पाओ पढ़े जिम कैस करें दो बाड़ बेल कर ले exercise करें दोस्तों यदि आपको biceps का size बढ़ाने का सबसे बढ़ा तरीका जानना है तो मैं आपको कहूंगा आप बाड़ बेल कर ले exercise जरूर करें क्यूंकि यह exercise बहुत ही बढ़ा है और यह आपके biceps की size को बढ़ाने में बहुत ज्यादा मदद कर आपको बाड़ बेल कर ले exercise की तीन सेट करना है और हर सेट में आपको 6-7 reps करने से बहुत ज्यादा फाइदा और अच्छे result मिलेंगे तीन डंब डंबल कर ले exercise करें डंबल कर ले exercise बहुत ही बढ़ा exercise है और आपको इसको अपने biceps workout routine में जरूर शामिल करना चाहिए इस exercise के लिए आपको तीन सेट करना है और हर चैट में आपको 6-7 reps करना होगा इस से भी आपको अच्छे result मिलेंगे चाहिए आर घलत तकनीक से exercise ना करें दोस्तों मैंने देखा है कि लड़के जिम में बहुत ही घलत तरीके से exercise करते हैं मान लीजिए अगर कोई लड़का बाड़ बेल कर ले exercise कर रहा है तो उस समय पर वेह कसरत करते समय अपने पूरे बदन को इतना ज्यादा खिलाता है कि विजन का पूरा प्रभाव उसके biceps के muscle पर बिलकुल भी नहीं पढ़ता है जिसकी वज़े से उनका size नहीं पढ़ता है आपको ऐसी गलती बिलकुल भी नहीं करना है यदि आपको पता नहीं है कि कौन सी exercise किस तरीके से किया जाता है आप अपने जिम के ट्रेलर की मदद ले सकते हैं क क्यूंकि उनको पूरी जानकारी होती है कौन सी exercise किस तरीके से करना चाहिए ताकि आपको अच्छे और ज्यादा better result मिले पढ़े biceps कैसे बनाए पाश concentration call exercise दोस्तो डंबल concentration कर ले exercise आपके biceps की सुन्दर ताको और भी ज्यादा बढ़ा देगा क्योंकि बहुत ही बढ़ा एक्सरसाइज है और यह exercise को करने से आपके biceps की peak और cutting में बहुत ज्यादा फायदा मिलेगा लेकिन मैं आपको यहाँ पर कहना चाहता हूँ जब आप यह exercise करें उस समय पर आपको पूरा फोकस अपने biceps के muscle पर देना होगा और आपको अपना पूरा ध्यान हर एक रेप में लगाना होगा तभी आप अपने biceps का size और सुन्दरता दोनों बढ़ा सकते हैं और साथ ही साथ इसमें cutting भी लाफते में केवल दो दिन अपन से लड़कों की यह सोच होती है वे लोग सोचते हैं कि हम लोग जितना ज्यादा अपने biceps को train करेंगे उतना ही ज्यादा हमारा muscle development होगा और साथ ही साथ उसका size भी बढ़ेगा लेकिन दोस्तों मैं आपको कहना चाहता हूँ कि यह एक गलत फहमी है और इस गलत फहमी से आप को जल्दी निकलना पड़ेगा अगर आपको अच्छे result चाहिए ज्यादा कसरत करने का मतलब यह नहीं है कि आपको जल्दी result में जाएंगे दोस्तों अगर आप ज़रूरत से ज्यादा exercise करेंगे तो आपको इसका केवल नुकसान ही होगा